और what guys, welcome back to the channel. Copa America 2024 के ड्रॉज आ चुके हैं, ग्रुप्स बन चुके हैं और बहुत ही ज़्यादा स्पाइसी ग्रुप्स हैं। तो भाई लास्ट टाइम तो हमने देखा कि 2021 में Argentina ने ब्राजील को हराकर copa america जीता था, जिसके बाद से इंस्टिगेट होता है Argentina का वो रन जहां पे आगे जाके वो फिनालिसिमा जीते हैं एंड then उसके बाद से उपाधि उनको मिलती है वर्ल्ड कप जीतने की। सो, क्या फिर से Argentina वो रिपीट कर सकती है इस ग्रुप में? Argentina है ग्रुप ए में विथ पेरू, चिली और एक और स्पॉट है जो कि बचा हुआ है जो कि ऑक्यूपाई होगा या तो कनाडा या तो त्रिनिदाद एंड टोबैगो के बीच में। अब ये जो एक प्लेऑफ का क्वालिफायर है ये मार्च में होगा, जिसमें से जो दोनों टीम में से जो जीतेगा वो इस ग्रुप में आ जाएगा। ये ग्रुप देख के लग रहा है कि थोड़ा सा स्पाइसी ग्रुप है। Argentina, पेरू, चिली, ऑब्वियसली एक हिस्ट्री है यहाँ पे दोनों टीम्स के बीच में। हम सबको पता है कि भाई चिली ने Argentina को दो बार copa america के फाइनल में बैक टू बैक पेनल्टीज पर हराया था। तो ये जो एक Argentina की टीम है और जो एक चिली की टीम है, इनके बीच में एक बहुत ही लॉन्ग स्टैंडिंग राइवलरी रही है, खासकर copa america में। सो 2015 का copa america फाइनल था जहां पे मेसी ने ऑल दो वो उस फाइनल में पेनल्टी किक मारी थी, बट बाकी के प्लेयर्स ने पेनल्टी किक अपनी मिस की थी, जिसकी वजह से चिली को मिल चुका था वो खिताब। 2016 में उल्टा होता है, मेसी मिस करते हैं, साथ में लूकस बिगलिया मिस करते हैं अपनी पेनल्टी, जिसकी वजह से चिली फिर से जीत जाती है copa america. तो हिस्ट्री तो है यहाँ पे, बट अगर करंट फॉर्म के बारे में बात किया जाए तो यार ये फॉर्म अच्छा नहीं है। चिली का पिछला जो रन रहा है football का वो पुरानी वाली चिली नहीं रह गई यार अभी। बट अगर Argentina की बात करो तुम तो करेंटली जो इनका फॉर्म है इट हैज़ बीन गुड। बस अभी इनको पिछले मैच में एक लॉस मिली थी जो ये उरुग्वे के अगेंस्ट खेले थे। उसके अलावा I think there are a good side यार, one of the favourites definitely रहेंगे इस साल copa america के। बट जो उनके ग्रुप में दूसरी टीम है जैसे पेरू की बात किया जाए तो Peru is like a team जो कि you know एक अच्छा फिजिकल football खेलती है। लास्ट मैच में इन्होंने वेनेजुएला से वन वन का ड्रॉ किया था, इन्होंने बोलीविया के अगेंस्ट जब खेला तो टू नील की लॉस ली थी। उसके बाद चिली के अगेंस्ट खेला था तो भी ये हारे थे वाला मैच। तो एक इस ग्रुप में ना रिप्ले होगा चिली और पेरू का, और ब्राजील के अगेंस्ट भी वन नील की लॉस थी। तो यू कैन सी कि पेरू एक ऐसी टीम है ना जो कि बहुत ज़्यादा गोल्स मारती नहीं है। वन नील मैक्सिमम दो गोल इन्होंने मार रखा है पिछले कई मैचेस में, आप देख सकते हो। बल्कि ये एक्सपर्ट है एक ड्रॉ के, वन वन जीरो जीरो ड्रॉ के एक्सपर्ट है। तो एक थोड़ा सा केजी गेम यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा पेरू के अगेंस्ट, बट बीटेबल साइड है। आई वोंट से कि यार बहुत स्ट्रॉन्ग साइड है, आई वुड से कि येस बीटेबल है। चिली की अगर बात कर लो तो यार same thing goes to them, ये भी एक्सपर्ट है to get a zero zero draw. मुझे लगता है कि Chile one of the most physical sides है इन साउथ अमेरिकन football, और आप देख सकते हो कि इनका फॉर्म बहुत ज़्यादा ऊपर नीचे रहा है, ट्रस्ट नहीं किया जा सकता इनके ऊपर। बाकी बची कनाडा, तो अगर कनाडा आती है ग्रुप ए में Argentina के तो ये ग्रुप बहुत ही ज़्यादा अच्छा बन सकता है just because Canada being there. अब कनाडा डायरेक्टली क्वालिफाई नहीं कर पाई थी बिकॉज ये जमाइका के अगेंस्ट ये कॉनकाकैफ नेशन लीग के क्वार्टर फाइनल से बाहर हो गए थे और जमाइका पहुंच चुकी है यहाँ पे अपने copa america में। तो कनाडा ऑल्दो इन्होंने फीफा वर्ल्ड कप में खेला था, एक अच्छे ग्रुप में थे ये, बेल्जियम, क्रोएशिया, मोरक्को वाले ग्रुप में थे, तीनों मैच हारे थे बाय द वे, बट एक अच्छा चैलेंज दिया था। मतलब बड़ी टीम्स के अगेंस्ट इनका एक एक्सपीरियंस बन चुका है, तो they will be fancying their chances. But अभी इनको बस त्रिनिदाद एंड टोबैगो को हराना है and they will be here in the group A of Argentina. But आपको क्या लगता है कि ये जो ग्रुप है इसमें से कौन सी वो दो, दो टीम है जो कि फेवरेट्स हैं to go into the quarter final? जरूर से मुझे कमेंट्स में बताना। बट अगर ग्रुप बी के बारे में बात किया जाए तो यहाँ पे है मैक्सिको, इक्वाडोर, वेनेजुएला और जमाइका। जमाइका एक सरप्राइज है यार, do not sleep on them. बाकी मैक्सिको को अगर देखा जाए तो ये वर्ल्ड कप खेल चुके हैं, मैक्सिको की भाई हिस्ट्री है, they are a good side, इनके पास एक्सपीरियंस है to play in such kind of competition. But यार इक्वाडोर भी ना एक अच्छी सरप्राइज टीम हो सकती है, do not sleep on Ecuador. मुझे लगता है कि इक्वाडोर कुछ ना सरप्राइज क्रिएट करेगी। अभी देखो पिछले फिक्चर में इन्होंने चिली को वन नील हराया, उसके बाद से भाई इन्होंने भाई गेम ही नहीं जीते हैं यार। इन्होंने लास्ट गेम जीता होगा ये जब उरुग्वे को हराए थे टू वन सितंबर में। तो ये एक ऐसी टीम है जो कि अपसेट कर सकती है। They have got good players जैसे केंद्री पायस, काइसेडो, इस्तुपिनियान, ये कुछ प्लेयर्स हैं जो कि ना इस टीम के कोर हैं। और केंद्री पायस जो ये बंदा है ना, तुम देख रहे हैं ये बंदा फटेगा इस copa america में। बट फिर भी आपके हिसाब से ये ग्रुप बी से कौन से दो टीमें जो कि क्वार्टर्स में जाने वाली है मुझे बताइएगा। ग्रुप सी की अगर बात करें तो यहाँ पे इवन दो होस्ट होते हुए यूएस, यहाँ पे उनको भी क्वालिफायर में खेलना पड़ा। This is happening for the first time. इसके साथ ही साथ उरुग्वे, पनामा और बोलिविया है। ये एक ग्रुप कहीं ना कहीं कह सकते हो फेवर में है उरुग्वे के। They have got a decent enough group. मैंने कहूंगा डिफिकल्ट ग्रुप है। उरुग्वे यहाँ पे डेफिनेटली टॉप करने वाली, करंट जिस फॉर्म में है उरुग्वे, ये मेरी पिक है for the Copa America this year. मतलब ये टीम रहेगी to beat this year Copa America. Uruguay currently led by Marcelo Bielsa, इन्होंने Argentina को हराया है, ब्राजील को हराया पिछले फिक्चर्स में। They are on a good run of form. आप अगर देखोगे इनका वर्ल्ड कप क्वालिफाइंग कैंपेन तो इन्होंने मोस्ट नंबर ऑफ गोल्स मार रखे हैं और भाई बेहतरीन football खेल रही है, काफी रगेड, काफी aggressive football with leaders like Araujo, Fede Valverde, Darwin Nunez up top, Bentancur की वो प्रेजेंस है इन द मिडफील्ड। तो एक अच्छी टीम है यहाँ पे, अच्छी वाइब देती है आपको, कॉन्फिडेंस देती है। बिएल्सा एक अच्छा tactician and he has drilled this team into playing some of the best football that they have ever done. साथ ही साथ अगर यूएस की बात करें यहाँ पे पनामा और Bolivia, they are also a decent side, but मुझे लगता नहीं बहुत ज़्यादा थ्रेट प्रोवाइड करेंगे। पनामा ट्रिकी हो सकती है, Bolivia I think would be beatable. Bolivia जानी जाती है अपने होम ग्राउंड के लिए, क्योंकि इनका जो होम है वो भाई one of the highest altitudes पे सेट है, जहाँ पे अपोजिशन आता है तो अक्सर हरामखोर उनको मास्क लगा के खेलना पड़ता है ऑक्सीजन वाला। But away playing in US दिक्कत नहीं होगी टीम्स को बोलीविया को फेस करते हुए, नो डिसरिस्पेक्ट मेंट, बट ये भाई जो सच है वो सच है। बाकी पनामा वुड बी ट्रिकी जैसे मैंने कहा। बाकी यूएस की अगर बात किया जाए गाइस तो यूएस एक ऐसा साइड है ना जो कि करंटली पनप रहा है। They have an uprising team, एक यंग डोमिनेंट टीम है यहाँ पे। अगर आप देखोगे इनके पास गोलकीपर मैट टर्नर है, you can see Gio Reyna है मिडफील्ड में, दे हैव गॉट बालूगन जो करंटली अपनी नेशनलिटी शिफ्ट कर चुके हैं, Weston McKennie, Yunus Musah kind of player है, टिम रीम काइंड ऑफ एक्सपीरियंस वाले प्लेयर्स हैं इनके पास। बट फॉर्म वाइज अगर देखा जाए तो yes they have the quality to beat good teams. आपने देखा ओमान को इन्होंने फोर नील हराया, उज्बेकिस्तान को थ्री नील हराया, और भाई हमारी भारतीय टीम खेलती है, वी स्टिल विश कि हम ओमान और उज्बेक के अगेंस्ट कंपीट कर पाएँ। तो आप एक क्लास का डिफरेंस बना सकते हो यहाँ पे यूएस और हमारे में। भाई ये थोड़ा सा शॉकिंग है, but then I just thought of it. बाकी इन्होंने खेला था अपना कॉन्काकैफ नेशन लीग का क्वार्टर फाइनल, जो कि ये जीते हैं त्रिनिदाद एंड टोबागो के against, and that's reason why they qualified over here directly to the Copa America. तो एक अच्छी टीम है, अच्छी डिसेंट इनफ टीम है और मुझे लगता है कि अच्छा चैलेंज दे सकती है। वन टू बीट होगी इस ग्रुप में, बट I believe कि यार उरुग्वे और यूएस इस ग्रुप से निकलने वाले हैं। अब जो लास्ट ग्रुप है ये है ब्राजील, कोलंबिया, पैराग्वे और होंडुरस या कोस्टारिका में से कोई एक टीम आएगी। इसका भी प्लेऑफ होगा, जो टीम जीतेगी वो टीम डायरेक्टली ग्रुप डी में आ जाएगी। अब ग्रुप डी ऐसा प्रतीत होता है कि ये शायद Group of Death बन जाए। अब लाइक कोस्टारिका के पास ज़्यादा एक्सपीरियंस है to play in this tournament than Honduras, but let's see कि ग्रुप में कौन आता है। बट कई लोग कह रहे हैं कि ग्रुप डी है Group of Death है, बट ऑनेस्टली मैं बताऊं तो मुझे लग नहीं रहा है इस चारों ग्रुप में से कोई Group of Death वाली वाइब्स नहीं आ रही। मतलब क्या जरूरी है क्या लाइक हर बार हम Group of Death को ढूंढे? I don't think so any group is giving us that kind of vibe. But yes, group D close है to that Group of Death. Group A भी क्लोज हो जाएगा अगर कनाडा आ जाएगी ना, तो it will become that Group of Death ahead of group D. But यार इस ग्रुप में है ब्राजील। अब ब्राजील की सबसे बड़ी प्रॉब्लम है इनकी कंसिस्टेंसी और मुझे लगता है मैनेजमेंट। फर्नांडो दिनीस जो इनके कोच है, he is not doing a good job. पिछला मैच इन्होंने खेला था, उरुग्वे से हारे हैं, Argentina से हारे हैं, कोलंबिया से हारे हैं। भाई पिछले तीन मैचेस में लॉस है इनकी करंटली। बट यस, ब्राजील के पास क्या है, टैलेंट फैक्ट्री है भाई, कहीं से भी प्लेयर स्पॉन करके आ जाते हैं। बस अगर अपना मैनेजमेंट सही कर लेना तो I think they will be one of the favourites to win the Copa America. पिछले साल फाइनल में भी गए थे, बट then यार ब्राजील you know what, पता नहीं इस बार ना वो वाइब नहीं दे पा रही। बट स्टिल अभी हम अभी काफी समय पीछे हैं, अभी छह महीना बचा है copa america में, things can be sorted out. अभी हमें पता नहीं भाई मैनेजमेंट में कौन आ रहा है। Is it going to be हमारे कार्लो एंचेलोटी? अगर वो आते हैं copa america से पहले आएंगे या वो बाद में आएंगे? मतलब if I am Carlo Ancelotti, I might not want to join Brazil before Copa America, because इतने बड़े टूर्नामेंट से मैं अपनी मैनेजमेंटशिप स्टार्ट नहीं करना चाहूंगा, मे बी आफ्टर that. सो क्या फर्नांडो दिनीस केपेबल है to take Brazil into this whole mess? Because yes currently यहाँ पे सिचुएशन मेसी है ब्राजील की। बट ये जो सरप्राइज पिक है और मेरी जो dark horse है इस टूर्नामेंट में, वो रहेंगी Colombia. Yes, this is one team जो मुझे पर्टिकुलरली बहुत ज़्यादा इंप्रेस करी है एंड I am sure कि कोलंबिया आपको भी इंप्रेस करेगी। पिछले अगर तुम फिक्चर्स देखो, उन्होंने पैराग्वे को हराया, उन्होंने ब्राजील को हराया, उरुग्वे के साथ जीरो जीरो का ड्रॉ किया, उन्होंने इक्वाडोर के साथ जीरो जीरो का ड्रॉ किया, उरुग्वे के साथ टू टू का ड्रॉ किया। तो आप एक देख सकते हो again South American teams are very well versed in drawing the games. एक अच्छा फिजिकल रगेड football खेलते हैं, काफ़ी ज़्यादा फिजिकलिटी होती है भाई। साउथ अमेरिकन football जैसा कहीं नहीं है भैया। टेक्निक वेक्निक बाहर में गई, hack the ball up the pitch और लो ब्लॉक डिफेंडिंग करो और tata bye bye see you never. तो Argentina कोलंबिया के अगेंस्ट सेमीफाइनल में पिछले copa america में खेली थी, they went through the penalties, तभी इनको हरा पाए थे। सो एक स्ट्रॉन्ग साइड है यहाँ पे and they have got good players like James Rodriguez, obviously Luis Diaz है इनके पास। यहाँ पे इनके पास रफाल बोरे हैं जो कि एक काफ़ी अच्छे स्ट्राइकर है वर्डर ब्रेमेन के, एक्सपीरियंस है डेविसन सांचेज हैं डिफेंस में, उरीबे हैं विंग्स पे। तो they have got a good team और मेरे ओपिनियन में this would be the team to look out for this particular campaign. और ये मेरी कह सकते हो एक dark horse होगी। और एक और स्पेशल बात about Colombia, this is the only team जिसने अभी तक वर्ल्ड कप क्वालिफायर 2026 के राउंड्स में छह मैचेस में से एक भी मैच हारा नहीं है। थर्ड पोजीशन पे है ये, छह गोल मार चुके हैं और तीन गोल कंसीड किए हैं। तो आप देख सकते हो कि करंटली Argentina टॉप पे है, उरुग्वे सेकंड पे है, कोलंबिया थर्ड पे और Brazil all the way down at the sixth spot है in this qualification campaign. So guys ये पर्टिकुलरली यहाँ पे ग्रुप्स आ जाते हैं आपके। पैराग्वे से मैं बहुत ज़्यादा इंप्रेस नहीं हूँ। अगेन आप देख सकते हो पैराग्वे छह मैचेस में एक ही मैचेस करंटली अभी जीत रखी है। So yes I don't think so they can give a very tough competition. और हॉन्डुरस और कोस्टारिका के बारे में मैं बहुत ज़्यादा बात नहीं कर सकता, लेट्स सी कि कौन आने वाला है। बट आपकी कौन सी वो दो दो पिक्स होंगे हर ग्रुप से, चलिए यहाँ पे देखते हैं। आज पहले ग्रुप से अगर मैं बात करूँ तो मैं जाना चाहूँगा with Chile because they have got the experience. मुझे लगता है वो ग्रुप से खींच लेंगे अपने आप को। बट अगर कनाडा आ जाएगी ना तो थोड़ा सा चीज़ बदल जाएगा। तो अभी के लिए जब तक ये डिसाइडेड नहीं है ना, I am gonna go for either Chile और कनाडा एंड एक Argentina. ग्रुप बी से अगर मैं कहूँ तो यहाँ पे आई थिंक कि ये बहुत ज़्यादा भाई वन वे तो नहीं है यहाँ पे, but Mexico having the experience and Ecuador seems like a surprise, तो ये दो टीम निकलेंगी। ग्रुप सी से आउट से कि क्लियरली उरुग्वे टॉप करेगी, सेकंड पे आने वाली है यूएस, बिकॉज भाई यूएस को अच्छा football खेलना है। This would be their chance to play quality matches because US host करने वाली है 2026 का वर्ल्ड कप, जिसके लिए वो डायरेक्टली क्वालिफाइड है। तो भाई यहाँ पे प्रेशर है, इन टीम्स के अगेंस्ट आपको अच्छा खेलना होगा। So that is something that they will pay attention to. बाकी ग्रुप डी में आई थिंक ब्राजील और कोलंबिया क्वालिफाई करने वाली है, ऊपर नीचे हो सकता है, but I think Brazil will come in their own, हो जाएगा, ब्राजील संभाल लेगी अपने आप को। बाकी आप वो टॉप फोर टीम्स बताइए जो आपको लगता है सेमीफाइनल तक आएंगे और आपकी कौन सी इस Copa America groups में dark horses हैं। Do let me know everything in the comment section down below. और क्या Argentina दोबारा से लियो मेसी के पॉसिबली लास्ट टूर्नामेंट में दोबारा से Copa America जीत पाएगी? क्या Leo Messi will hang up his boots finally for Argentina after playing out his last international campaign, and can he sign off with a possible Copa America title? ये हिस्टोरिक होगा भाई साहब। I was there when we were watching the France versus Argentina in the Lusail Stadium, तो I could see him lift the World Cup title. यार मेरे लिए तो भाई मेरी जिंदगी सफल हो गई। That was one of the best moments of my life. तो क्या ये फिर से हो सकता है कि लियो मेसी हमें ये खुशी दें? लेट्स सी यार, no pressure, no pressure there, देखते हैं जो होगा चंगा। बट आप बताइए क्या लगता है आपको क्या होगा कमेंट सेक्शन में। मैं मिलता हूँ आप लोगों से वेरी सून, तब तक के लिए take care and peace out.